हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। अगर आपने iOS 18 पे अभी तक Update नहीं किया है तो एप्पल ने आपके लिए रिलीज किया है iOS 17.7.2 वाला Update. ये Update आपको सेटिंग जनरल सॉफ्टवेयर Update में तो मिलेगा, लेकिन जब आप जाएंगे वहां पे तो आपको ये पेज देखने मिलेगा 18.1.1 का। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल कर देना तो ऑल्सो अवेलेबल लिखा नजर आएगा आपको, जहां पे लिखा है iOS 17.7.2। 17.7.2 के नीचे लिखा है your iPhone is using 17.7.1। तो ये Update वो लोग ही कर सकते हैं जिन्होंने अपने iPhone को 18 पे Update नहीं किया है, iOS 17 पे चल रहे हैं, उनके लिए ये Update है। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके ये वाला Update करना, अगर आप ये करेंगे तो 18 पे चले जाएंगे। उसके बाद अगर आपको कोई इशू लग रहा है 18 पे आ सकता है, जैसे Battery life कम मिल रही है लोगों को, जो कि फैक्ट है, तो आप उस प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। तो इसलिए आपको अगर वो सब नहीं करना है तो नीचे स्क्रॉल करके iOS 17.7.2 Update कर लेना। Update के साइज के बारे में बात करें तो बहुत ही छोटा Update है, 257.7 MB का, यानी 260 MB पकड़ लीजिए या 300 MB के अंदर का ही Update है आपके लिए। ये जो है छोटा सा Update क्यों एप्पल रिलीज किया अभी आपको समझेगा। Update करने से पहले 17.7.1 मैं चला रहा था मेरे इस वाले iPhone 15 प्लस पे। अवेलेबल फ्री स्पेस था Update करने से पहले 75.65 GB का, modem फर्मवेयर था 1.70.02। Update करने से पहले build number था 21H216 और Update के बाद जो है यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो iOS version आ गया 17.7.2। अवेलेबल फ्री स्पेस थोड़े कुछ MB से घट गई है, तो यहाँ पे इससे कोई फर्क आपको पड़ेगा नहीं। modem फर्मवेयर में कोई चेंज नहीं है, 1.70.02 ही है। इस वाले Update का build number है 21H221। इस Update में क्या नया है, तो आपको क्या लगता है इस Update में एप्पल कुछ नया पुश करेगा? बिल्कुल भी पुश नहीं करने वाला है। ये Update के अंदर iOS 17 वाले ही फीचर्स आपको देखने मिलेंगे, उसके अलावा कोई भी नया फीचर iOS 18 जैसा यहाँ पे देखने नहीं मिलने वाला। तो Update पुश किया क्यों है एप्पल ने, वो चेकआउट करते हैं। तो Update पुश करने के यहाँ पे कुछ मेजर रीजंस है। ऐसा नहीं कि Update फालतू है, बेकार में Update पुश किया है। इसका रीजन है एप्पल के सिक्योरिटी रिलीजेस। तो ये सिक्योरिटी रिलीज जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। कुछ वल्नरेबिलिटीज होती है आपके iOS वर्जन के अंदर जो कि over a period of time कुछ ना कुछ हैकर वगैरह जो है उसमें जाकर निकाल लेते हैं। तो उसको फिक्स करने के लिए यहाँ पे एप्पल ने iOS 18.1.1 भी पुश किया है, 17.7.2 भी पुश किया है। 17.7.2 और iPadOS 17.7.2 के जो रिलीज नोट्स है उसके अंदर हम चलते हैं तो यहाँ पे आपको नजर आएगा कि जावास्क्रिप्ट कोर, इसके अंदर जो वल्नरेबिलिटी थी, इसका जो इंपैक्ट था, जहाँ पे मलिशियसली क्राफ्टेड वेब कंटेंट जो है वो एग्जीक्यूट हो सकता था, उसको यहाँ पे सॉल्व कर दिया एप्पल ने। और वेब किट से रिलेटेड यानी कि सफारी से भी रिलेटेड यहाँ पे इंपॉर्टेंट फिक्स किया है कि आके कोई भी मैलवेयर जो है आप पे अटैक ना करे, कोई मलिशियसली क्राफ्टेड कंटेंट आपके ऊपर अटैक ना करे। इसकी वजह से यहाँ पे आपके लिए, आपके फोन की सेफ्टी के लिए, आपके फोन की प्राइवेसी को मेंटेन करने के लिए एप्पल ने Update पुश किया है और ये Update इसीलिए इंपॉर्टेंट भी होते हैं। अब यहाँ पे दो और चीजों की मैं बात करना चाहता हूँ, एक है network और दूसरा है storage. क्योंकि नया modem फर्मवेयर नहीं है तो network के अंदर आपको चेंज नजर नहीं आना चाहिए जनरली। अगर आपके network में कोई इशू था ये Update करने पे, अगर वो इशू सॉल्व नहीं होता है तो समझ लेना कि सॉल्व नहीं होने वाला है Update करने से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे modem फर्मवेयर नया है ही नहीं। तो आप क्या कर सकते हो, सेटिंग में आपका जो network सेटिंग्स है उसको रीसेट कर सकते हो, शायद उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। बहुत लोगों का 99% लोगों का सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम उससे। रही बात iPhone storage की, तो यहाँ पे storage जैसे मैंने आपको बताया था थोड़ा सा हल्का सा कम हुआ है। तो यहाँ पे देखते हैं सिस्टम डेटा तो थोड़ा सा ऑन द हायर साइड है, मेरे इस फोन में, क्योंकि मेरा प्राइमरी डिवाइस ये नहीं है, मेरा प्राइमरी डिवाइस है मेरा 16 प्रो मैक्स, ठीक है। तो उस पर सिस्टम डेटा रहता है वन जी बी, दो जी बी, इतना ही रहता है, उससे ज़्यादा नहीं रहता है। बट ये फ्लक्चुएटिंग यहाँ पे लिखा भी है कि फ्लक्चुएट होगा, और जब वो फ्लक्चुएट होता है मतलब वो कम ज़्यादा होता है, जरूरी नहीं कि इतना ही रहे, मैं यूज़ करते रहूँगा इसको रोज़ रोज़, तो ये भी एक जी बी के आसपास चला जाएगा। तो इसमें ज़्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं। और स्टोरेज रिलेटेड यहाँ पे कोई भी बग वगैरह इस अपडेट में नहीं है। Battery की बात करते हैं तो यहाँ पे हम चलते हैं सेटिंग के अंदर Battery में और Battery हेल्थ में, तो 100% Battery है, साइकिल काउंट 75 है, एक साल से ज़्यादा हो गया इस फोन को और अभी तक Battery हेल्थ जो है अच्छे से इसकी मेंटेन है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। और अपडेट की वजह से Battery हेल्थ आपकी नहीं गिरेगी, लेकिन अगर Battery हेल्थ गिरनी होगी और अभी तक गिरी नहीं है, अपडेट करने के बाद रिकैलिब्रेट होगी, तब Battery हेल्थ आपकी गिर भी सकती है। तो इस बात का भी ध्यान रख लेना, बाद में मुझे मत ब्लेम करना कि आपने बोला नहीं गिरेगी और गिरी क्यों, गिर सकती है आपकी Battery हेल्थ, इसलिए आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे मैंने लिमिट सेट करके रखा है 80% की, your iPhone will charge only to about 80% लिखा है, लेकिन देख सकते हैं आप यहाँ पे ये 100% चार्ज हो गया था, अभी 97 दिखा रहा है। तो ऐसा कैसे हुआ, तो ये भी मैं बता देता हूँ आपको कि कभी-कभी 100% चार्ज करेगा अपने आप को कैलिब्रेट करने के लिए, तो इसका भी ध्यान रख लेना। रही बात Battery लाइफ की, तो ये फोन जैसे मैंने आपको बताया मेरा प्राइमरी फोन नहीं है, मेरा प्राइमरी फोन दूसरा है, मैं वो फोन यूज करता हूँ, सब फोन एक साथ यूज करना पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप चाहे तो मैं टेस्ट करके बता सकता हूँ कि इसमें Battery लाइफ वगैरह कैसी है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इतनी कोई जरूरत है, क्योंकि बहुत ही कम लोग अभी iOS 17 इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन फिर भी आप लोग बोलेंगे, डिमांड करेंगे, तो इस फोन को भी मैं दो तीन दिन इस्तेमाल करके बताऊंगा। लेकिन अभी फिलहाल मैं टेस्ट कर रहा हूँ अपना 16 प्रो मैक्स, इस पर मैं 18.1.1 इसका रिव्यू बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा लोग 18 पे चल रहे हैं तो उनके लिए मैं बना रहा हूँ। फिर भी आप बोलेंगे, अपना फीडबैक देंगे, तो अगर आप चाहेंगे तो मैं बनाऊंगा। परफॉर्मेंस की बात करें ओवरऑल, तो परफॉर्मेंस अच्छा ही दिख रहा है, ऐप क्रैशिंग वगैरह नहीं है, सब कुछ स्मूथ यहाँ पे चल रहा है, कोई भी लैग वगैरह मुझे यहाँ पे महसूस नहीं हुआ है, सब कुछ जो है ठीक ठाक चल रहा है। बार बार बोल रहा है कि iOS 18.1 पे आप अपडेट कर लो, 18.1.1 पे, तो मैं तो अपडेट अभी फिलहाल इस वाले iPhone को नहीं करूंगा, क्योंकि iOS 17 की अपडेट्स मुझे आपको देनी है, लेकिन आपको करना है तो आपकी मर्जी है। बाकी Battery लाइफ उसमें थोड़ी सी कम है। गीक बेंच की बात करें यहाँ पे performance benchmarks की, तो यहाँ पे सीपीयू स्कोर देख लेते हैं। पहले 2597 6573 था, अभी 2574 है, 6425 है, तो हल्का सा कम हुआ है। लेकिन क्या होता है अपडेट करने के बाद फोन थोड़ा गर्म भी रहता है, थोड़ा सा कम भी दिखाते कभी भी, तो ठीक है, उतना ही है ऑलमोस्ट स्कोर समझ लेना आप। और जीपीयू की हिस्ट्री में चलते हैं तो यहाँ पे 22594 था, अभी 22975 है, देखिए यहाँ पे बढ़ गया। फोन थोड़ा कूल डाउन हुआ, उसके बाद जीपीयू टेस्ट मैंने किया तो बढ़ के निकल के आया स्कोर। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस ओके है, परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत आपको आने वाली नहीं है। बाकी Battery लाइफ में उन्नीस बीस का फर्क आपको देखने मिल सकता है। मुझे जनरली लगता है कि Battery लाइफ अच्छी होगी, इसलिए मैं ज़्यादा इसके रिव्यू करने के चक्कर में नहीं हूँ, ज़्यादा लेटेस्ट वाले जो अपडेट्स आ रहे हैं उनके रिव्यू करने के चक्कर में इसलिए मैं पड़ा हूँ। क्या आपको iOS 17.7.2 update करना चाहिए? देखिए अगर आप 17.7.1 पे हो या उससे कोई पुराने वर्जन पे हो, अगर आपको iOS 17 पे ही रहना है तो अपडेट कर लीजिए, उसमें भलाई है, क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी फिक्सेस यहाँ पे एप्पल ने पुश किया है 17 पे चलने वाले यूजर्स के लिए। अगर आप फिर भी नहीं करना चाहते तब भी कोई जोर ज़बरदस्ती है नहीं, लेकिन थोड़ा सा केयरफुल रहना, क्योंकि एप्पल चाहता है कि आप iOS 18 पे अपडेट कर लो। अगर आप नहीं करना चाहते तो थोड़ा सा मेहनत करते हुए इसको ढूंढ लेना, नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए मिल जाएगा और फिर इस पर अपडेट कर लेना। यही थी कहानी दोस्तों iOS 17.7.2 की। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.